हम एक लोगतांत्री की ववस्ता में हैं और हमारे सामने तीन लक्ष साफ साफ होने चाहिए और मैं मानता हूँ कि उसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए और तीनी होता नहीं है बाकि और किछी चीजी हो सकती है लेकिन मैं तरफ तीन को आज समावित करना चालता हूँ पहला लक्ष है कि आखिर करा में देश में जो भी विवस्थाइं चलाते हैं जो भी बजेट घर्च करते हैं जो भी पद प्रतिश्णा हम प्राप्त करते हैं किसके लिए हैं जी यह सब क्यों है यह मेहनत किस बात के लिए है यह तामजाम किस बात के लिए है और इसलिए मैं कहूँगा हमारा पहला लक्ष है कि देश में सामान्य से सामान्य मानवी के जीवन में बडलाव आए उसके जीवन में सुगमता आए और उसे इसका एहसास भी हो देश के सामान ने नागरी को अपनी सामान ने जिन्दगी के लिए सरकार से जो नाता आता है उसे जिद्दो जहां न करनी पड़े सहाज रुप से सब उपलब्त हो ये लक्ष सदा सरवद हमारे सामने होना चाहिए हमारे प्रयास इसी दिशा में होने चाहिए कि देश के सामान ने मानवी के सपनों को संकल्प में बदलने के लिए उसका सपना संकल्प कैसे बने उस सपने को संकल्प तक यात्रा पूरी कराने में एक पॉजिटिव एट्बोस्पियर एक स्वाभाविक बातावन पैदा करना ये व्यवस्था का जिम्मा है जिसका नेत्रुथव हम सब के पास है हमें ये भी देखना चाहिए कि देश के नागरिकों को अपने संकल्प के सिद्धी की आत्रा में सपना संकल्प बन जाए बात वहाँ अटक नहीं सकती है जब तक की संकल्प सिद्ध न हो और इसलिए सपना संकल्प बने संकल्प सिद्धी बने इस पूरी यातना वहाँ जहां भी जरुवत हो हम एक साथी की तरह एक कलिक की तरह उसके साथ हो उसके हैंड होल्डिंग करें इस जो अग्लुमिंग को बढ़ाने के लिए हम जो कुछ भी कर पाएं वो हमें जरू करना चाहिए अगर मैं दूसरे लक्ष की बात करूँ तो आज globalization globalization हम पिछले कई दस्तों को से सुन रहे हैं हो सकता है भारत कभी दूर से इन चीजों को देखता था लेकिन आज स्थिति कुछ अलग है आज भारत का positioning बदल रहा है और ऐसे में हम देश में जो भी करें उसको वैश्विक संदर्वबे करना अब हमारे लिए समय की मांग है भारत दुनिया में शिर्ष पर कैसे पहुँचे अगर दुनिया की गटिविदियों को नहीं समझेंगे नहीं जानेंगे तो हमें कहां जाना है और शिर्ष स्थान पर जाना है तो हमारे राह कौन से होगी हमारे शेत्र कौन से होंगे यह हमें आइडेंटिफाय करके और उसका तुल्डात्व अध्यान करते हुए मैं आगे बढ़ना ही पड़ेगा हमारी यो योजनाय है हमारे गवर्णन्स की जो मोडल है वो हमें इसी संक अधली का आती रहे हम की इसली स्थाब्डी की चोछ्च पिछली स्थाब्दी के नीथ की रिवह से अगली स्थाब्ढी कीbolती का संकल्प नहीं कर सकते हैं और इसलिए हमारी व्यवस्थाओं में हमारे नियमों में हमारी परमकुराओं में पहले शायद बदलाओ लाने में 30 साल 40 साल चले जाते होंगे तो चलता होगा बदलते हुए विश्व और तेज गती से बदलते हुए विश्व में हम पलक-पलक के हिसाब से चलना पड़ेगा ऐसा मेरा मत है अगर मैं आज तीसरे लक्षी की बात करूँ जो एक प्रकार्स में दोहरा रहा हूँ क्योंकि इस बात को मैं लगातार कह रहा हूँ सिवी सर्वीश का सबसे बड़ा काम यह कभी भी हमारे लक्षे ओजल नहीं होना चाहिए व्यवस्ता में हम कहीं पर भी हो उपद पर हम कहीं पर हो लेकिन हम जिस व्यवस्ता से निकले हैं उस व्यवस्ता में हमारी वो प्राइम रिस्पॉंसिबिलिटी है और वो है देश की एकता देश की अखंडता उसमें हम कोई कम्प्रमाइश नहीं कर सकते स्थानिये सर पर भी हम जब भी कोई निने करें उन निने कितना ही लोग लुभावना हो वहावाई वटोर्ये वाला हो कितना ही आकर्शक लगते हो लेकिन एक बार उस तराज़ु से भी उसको तोल दीजिए कि मेरा ये छोटे से गाउं में कर रहा हूं जो नेड़ा है कहीं वो मेरी देश की एकता अखणित्ता के लिए रुकावड बनने वाला है तो मैं कोई बीज़तों नहीं बोड रहा हूं आज तो अच्छा लगता हो प्रिया लगता हो लेकिन स्रेयस कर नहों और मात्मा गांधी हमेशा स्रेय और प्रेय की बार लगातार करते थे हम उस बात के और आग्रही बने हम नकारात्मक्ता को छोड़ करके हम ये भी देखे हमारा कोई भी फैसला देश की एक्ता को मजबूत करने माले स्पिरिट से जुड़ा होना चाहिए सिर्फ तोड़ता नहीं इतना इनप नहीं है वह मजबूती देता है और विवी देता परे भारत के अंदर हमें लगातार एक ताके मंत्र का सॉलूशन करते ही रहना पड़ेगा और ये पीडी दर पीडी करते ही रहना पड़ेगा और उसकी चिंता हमें निकालनी पड़ेग और इसलिए पहले भी कह चुका हूँ वाज फिर कहना चाहता हूँ भविश में भी कहता रहूंगा हमारे हर काम में कसोड़ी एक होनी चाहिए इंडिया फॉस्ट नेशन फॉस्ट मिरा राष्ट सर्वो परी हमें जहां पहुतना है लोग तंत्र में शासन व्यवस्थाएं भिन भिन राजनितिक विचाराओं से पेरित हो सकती हो और वो भी लोग तंत्र में आवश्यक भी है लेकिन प्रशासन की जो व्यवस्ताएं हैं उसके केंद्र में देश की एक्ता और अखंडिता और निरंतर भारत की एक्ता को मजबूत करने के मंत्र को हमने आगे बढ़ाना चाहिए लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइप को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए